Hello everyone, welcome to NAMDEVAcademy YouTube channel. Set number 16 की बात करेंगे, railway general science previous year question है, बाकायदा ऑनलाइन एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है। ओके गाइज, बिल्कुल कनेक्ट हो चुके हैं गाइज, आवाज़ वगैरह आ रही होगी, चेक कर लीजिएगा, सब कुछ सही से चल रहा है, बता दीजिएगा एक बार। ओके गाइज, कनेक्टेड हो गए। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, तब तक मैं चेक कर लेता हूँ वॉइस वगैरह आ रही है क्या। ओके गाइज, आपको यहाँ पे दिया गया है the optician prescribes a corrective lens of power plus two point five D, what does the mean. यदि ऑप्टिशियन है गाइज, देखिए गाइज तीन प्रकार की टर्म्स होती है, ऑप्टिशियन हो गया, ऑप्टोमेट्रिक्स हो गया, ऑप्टोलॉजिस्ट हो गया, ठीक है। तो ऑप्टोलॉजिस्ट तो वो होता है जो आंखों का ऑपरेशन वगैरह करते हैं। ऑप्टिशियन वो होता है जो चश्मे वगैरह, ये जो अपने को मेजरमेंट वगैरह देते हैं। तो गाइज यहाँ पे पूछा गया आपसे, ऑप्टिशियन है प्लस टू पॉइंट फाइव डी क्षमता वाले करेक्टिव लेंस का सुझाव देता है, तो इसका मतलब क्या है। देखिएगा यहाँ पे सबसे पहले प्लस लग गया, प्लस का मतलब गाइज यहाँ पे उत्तल आएगा, उत्तल की बात करें तो कन्वेक्स लेंस आने वाला है। तो गाइज प्लस की वजह से ऑप्शन हटा दीजिएगा, ये अवतल की बात कर रहा है, ये अवतल की बात कर रहा है गाइज। ओके गाइज, तो यानी दो ऑप्शन तो अपने कैंसिल हो गए। बाकी यहाँ पे गाइज टू पॉइंट फाइव डी है, ये टू डी की बात कर रहा है, ये ऑप्शन भी अपना कैंसिल हो गया। आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर एक के साथ में। क्लियर है गाइज। इसका मतलब है कि the lens is a combination of two convex lens with power two D and zero point five D. Plus two point five का मतलब है अपने पास में दो कॉम्बिनेशन है, एक तो टू का, एक आपका जीरो पॉइंट फाइव का, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन से जो लेंस बनता है गाइज वो है अपना टू पॉइंट फाइव डी का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर बन जाएगा। सिंपल सी गाइज यहाँ पे एक फॉर्मूला बनता है, वो देख लीजिएगा, दोबारा से बता देता हूँ, बाकी आप लोगों को याद हो चुका होगा। P equal to F one by F होता है, और एफ की बात करें तो गाइज ये आपका आर बाई टू से दिया जाता है। आंसर बनेगा option number A. Next question guys, यहाँ पे मानव शरीर का नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है गाइज, साथ साथ में कन्वर्जन भी बता दीजिएगा, किसमें कन्वर्जन करते हैं तो क्या आता है। ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर गाइज यहाँ पे फ़ारेनहाइट स्केल के ऊपर बात हो रही है, ठीक है, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है और फ़ारेनहाइट के अंदर होता है आपका ninety eight point six degree Fahrenheit. Okay guys, यहाँ पे कन्वर्जन की बात करें तो गाइज सेंटीग्रेड, फ़ारेनहाइट, केल्विन और आपकी जो रैंकिन साइकिल है इनके अंदर जो कन्वर्जन होता है, फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा, किसी का किसी में भी पूछा जा सकता है। सी बटे पाँच इक्वल टू होता है एफ माइनस बत्तीस अपॉन में नाइन इक्वल टू होता है गाइज आर बटे चार इक्वल टू होता है आपका के माइनस दो सौ तिहत्तर अपॉन में पाँच। ये जो कंप्लीट आपके टेम्परेचर है सेंटीग्रेड, फ़ारेनहाइट, रैंकाइन और ये केल्विन।
ओके, तो इसमें गाइज किसी का भी कुछ भी दिया हो एक दूसरे में कन्वर्जन कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर बी के साथ में 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। बिल्कुल वेरी गुड, सही जवाब है, 98.6 बनेगा गाइज, 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। ओके गाइज, और नॉर्मल एफ बराबर नौ बटे पाँच इंटू सेंटीग्रेड प्लस थर्टी टू, ये ध्यान रख लीजिएगा, आपका मोस्ट प्रोबेबली इनके अंदर कन्वर्जन पूछा जाता है। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो ग्राफी पुटक है या जो ग्राफियन फॉलिकल है ये विशेषता किसके अंदर पाया जाता है? ग्राफियन फॉलिकल है किसके अंदर पाया जाता है, किसका हिस्सा है, किसका पार्ट है गाइज? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। ऑप्शन गाइज यहाँ पे आपका टेस्टिस बनेगा या थायराइड बनेगा या ओवेरी बनने वाला है, क्या आंसर बनेगा? ग्राफिकन फॉलिकल्स किसके अंदर पाया जाता है गाइज? यहाँ पे आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में स्तनधारियों के अंडाशय या ओवेरी ऑफ मैमल्स के अंदर पाया जाता है ग्राफिकन फॉलिकल्स। इसके बारे में गाइज डिटेल्स में यहाँ पे देख सकते हो। स्पेशली होता क्या है गाइज, ये जो ग्राफिन फॉलिकल्स है वो एक तरल पदार्थ से बनी स्ट्रक्चर होती है जिसके भीतर एक डिम्ब विकास ओव्यूलेशन से पहले होता है। गाइज एक स्टेज होती है, सिंपल सी बात करें तो एक स्टेज होती है जिसके अंदर आपका फ्लूइड भरा हुआ होता है और गाइज ये जो स्टेज होती है वो डेवलप्ड होती है ओव्यूलेशन से पहले, ठीक है। तो किसके अंदर पाई जाती है? ये पाई जाती है ओवेरी ऑफ मैमल्स के अंदर पाई जाती है, option number D. Fluid filled structure होता है ग्राफिकन फॉलिकल। क्या होता है गाइज? फ्लूइड से भरा हुआ स्ट्रक्चर होता है जो डेवलप होता है किससे पहले? ओव्यूलेशन से पहले डेवलप्ड होता है और किसके अंदर पाया जाता है? मेमेलियन ओवेरी के अंदर पाया जाता है गाइज। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा, ovary of mammals. Next question guys यहाँ पे दो प्रकार के घर्षण आपको दे रखे हैं। एक घर्षण गाइज आपका, एक फ्रिक्शन है आपका स्टैटिक है, दूसरा आपका स्लाइडिंग है, ठीक है। एक तो आपका स्थिर फ्रिक्शन है, एक आपका स्लाइड करते हुए आ रहा है गाइज फ्रिक्शन। दोनों फ्रिक्शन की अपने को कंपैरिजन करना है, दोनों का तुलना करना है। फ्रिक्शन की बात करें तो गाइज ये अपना जो फोर्स लगता है उसके अपोजिट साइड में अपना फोर्स लगता है, ठीक है। अपोजिट फोर्स भी बोल सकते हैं, घर्षण है फ्रिक्शन वो भी आपका दो सरफेस के बीच में लगने वाला कॉन्टैक्ट फोर्स है एक प्रकार का। तो गाइज इन दोनों के अंदर अपन तुलना करें तो कौन सा ज़्यादा होगा गाइज? एक तो एक गाइज सर सपोज कीजिएगा इस तरीके की सरफेस है, एक तो गाइज यहाँ से एक पिंड आ रहा है, उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है, एक गाइज यहाँ पे जो इस तरीके से गाइज कोई पिंड आ रहा है स्लाइड करते हुए आ रहा है, तो गाइज किसके अंदर फ्रिक्शन कम लगेगा? तो गाइज अपने को पता है कि जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है गाइज वो हमेशा कम होता है। ओके, तो गाइज आंसर बनेगा sliding friction is slightly smaller than the static friction. Slide करते हुए यदि कोई दो ऑब्जेक्ट आ रहा है तो उसकी ऊपर जो फ्रिक्शन लगता है वो कम होता है। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही है।
बेसिक क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा इंडिकेटर है जो दृष्टिबाधित छात्र द्वारा यूज लिया जाता है? Which of the following indicator can be used by visually impaired students. Guys ये जो आपको जो ऑप्शन दे रखा है इंडिकेटर, वो गाइज एक तो गाइज विजुअली इम्पेयर्ड के स्टूडेंट के द्वारा यूज लिया जाता है, साथ साथ में यही आपका जो इंडिकेटर है वो यूज लिया जाता है जैसे एनर्जी बढ़ाने के लिए भी यूज लिया जाता है, या गाइज अपनी जो स्किन है स्किन को ग्लो करने के लिए भी यूज लिया जाता है, ठीक है, या मतलब टीथ डिक्के है उनके में लिए भी, टीथ डिक्के को रोकने के लिए भी ये काम में लिया जाता है, या एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी ये काम में लिया जाता है। तो कई सारे यूज है गाइज। अपन आइसक्रीम खाते हैं तो अपना कौन सा फ्लेवर ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो अपन वनीला फ्लेवर ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो गाइज यहाँ पे भी आपका राइट आंसर जाने वाला है ऑप्शन नंबर डी के साथ में, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आइसक्रीम वगैरह खाओ तो वनीला फ्लेवर यूज़ लिया करो ताकि बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी मिले साथ साथ में, ठीक है। तो गाइज जो वनीला फ्लेवर है वो आपका एक इंडिकेटर है जो यूज लिया जाता है विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट के द्वारा यूज लिया जाता है। इसके कई यूज होते हैं गाइज, स्पेशली जो इसका यूज होता है वो एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी काम में लिया जाता है, स्किन इंप्रूवमेंट, स्किन ग्लो इसके अंदर भी काम में लिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर बनेगा। वाहनों में लगा निम्न में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट वायु प्रदूषण को कंट्रोल करता है? एयर पोल्यूशन को कौन कंट्रोल करता है जो व्हीकल्स के अंदर लगा हुआ रहता है? पॉल्यूशन को कंट्रोल करना है, चार ऑप्शन आपके सामने है। इन्वर्टर तो होएगा ही नहीं, एक ऑप्शन तो कैंसिल हो गया। कूलेंट का काम करता है आपका कार्बोरेटर। यहाँ पे एयर पोल्यूशन की बात हो रही है, तो एयर पोल्यूशन को कंट्रोल किसके द्वारा किया जाएगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर एक के साथ में उत्प्रेरक परिवर्तक या catalytic converter. Air pollution control, air pollution control किया जाता है आपका कैटालाइटिक कन्वर्टर के द्वारा। ओके, इन्वर्टर का नहीं होगा यूज, इन्वर्टर के द्वारा अपन डीसी को एसी में कन्वर्ट करते हैं गाइज वापिस से। कार्बोरेटर गाइज कूलेंट के रूप में काम में लिया जाता है। आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक के साथ में। एस्ट्रो एच है किसके द्वारा लॉन्च किया गया एक खगोल विज्ञान उपग्रह था? एक्सरे खगोल विज्ञान उपग्रह। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, एस्ट्रो एच क्या है, तो आंसर बनेगा एक्सरे खगोल विज्ञान उपग्रह, X ray astronomy satellite. Astro H क्या है गाइज, तो हर चीज़ ध्यान में रखनी है, क्वेश्चन के अंदर ही दूसरा क्वेश्चन बन सकता है। एस्ट्रो एच क्या है, एक प्रकार का एक्सरे एस्ट्रोनॉमी सैटेलाइट है। तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया गाइज? ये आपका जापान के द्वारा लॉन्च किया गया। वैसे अपन बात करें तो ये कंबाइंड है, दो एजेंसीज है गाइज। जापान की जो सेटल ये जो स्पेस एजेंसी उसका नाम है जाक्सा और अमेरिका वाली की है नासा। ये दोनों नाम ध्यान में रखना। जापान की जाक्सा है, अमेरिका की नासा है। इन दोनों का गाइज ये जॉइंट है, ये जो एस्ट्रो एच है ये बिल्कुल जॉइंट है, जॉइंट मिशन है दोनों का। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव गाइज आपका है स्टडी करना extreme environment of the universe. Universe है उसका जो बाह्य एनवायरनमेंट है उसकी स्टडी करना। ओके गाइज, तो इसको लॉन्च किया गया 17 फरवरी 2016 को और इसको डिस्ट्रॉय भी कर दिया गया है 26 मार्च 2016 को। ओके, तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है किसका जॉइंट है, जॉइंट मिशन है तो जाक्सा और नासा का।
जापान के द्वारा लॉन्च किया गया। जापान राजधानी टोक्यो, मुद्रा येन है। बाह्य कर्ण किसे कहते हैं? कान के तीन भाग है, आउटर, मिडल एंड इनर। तो गाइस यहाँ पे आप देखोगे कॉक्लिया, कॉक्लिया गाइस आपका इनर हिस्सा है, इनर पार्ट का हिस्सा है कॉक्लिया। और बात करोगे तो गाइस आउटर, आउटर ईयर कॉल्ड है, तो आउटर ईयर कहलाएगा आपका कर्णपाली या पिन्ना। तो दो टर्म्स आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। कान के तीन पार्ट होते हैं, outer, middle and inner. Outer का काम होता है गाइस स्पेशली फिल्ट्रेशन का काम होता है और सिग्नल को जैसे कि वाइब्रेशन के द्वारा पहुंचाना, साउंड सिग्नल को जैसे कि इलेक्ट्रिकल सिग्नल के अंदर कन्वर्ट करना, ये सब काम होता है आपका आउटर का। ओके, तो गाइस यहाँ पे ये पिन्ना है, पिन्ना आपका आउटर भाग हो गया और गाइस कोक्लिया आपका इनर भाग हो गया। ये दो टर्म्स इंपॉर्टेंट है, पिन्ना आउटर का भाग है, कोक्लिया इनर का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, पौधे किसके माध्यम से श्वसन करते हैं? पौधे किसके माध्यम से श्वसन करते हैं गाइस? तो आंसर बनेगा यहाँ पे स्टोमेटा के द्वारा। ओके गाइस, स्टोमेटा इसी के द्वारा गाइस वाष्पोत्सर्जन होता है। ज़्यादा पानी होगा वो कहाँ से उत्सर्जित होगा? तो वो ज़्यादा पानी आपका स्टोमेटा या रंध्र से उत्सर्जित होगा। और ये कहाँ पे पाया जाता है गाइस? ये पत्तियों के अंदर पाया जाता है। ओके गाइस, पत्तियों के अंदर एक कंप्लीट प्रोसेस होती है, प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है, पत्तियों के अंदर होती है। और गाइस वहाँ पे पत्तियों के अंदर स्टोमेटा रंध्र उपस्थित होता है, रंध्र के माध्यम से श्वसन होता है, रंध्र के माध्यम से ही जो अत्यधिक पानी होता है उसका उत्सर्जन होता है। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, स्टोमेटा रंध्र। जो पत्तियों के ऊपर जो छेद होते हैं उन छेद को बोला जाता है स्टोमेटा। मसूड़ों के अंदर खून आना किससे संबंधित है? खून आना किससे संबंधित है guys? Vitamin C, vitamin C की बात करें तो विटामिन सी को बोला जाता है एस्कॉर्बिक एसिड। यदि गाइज एस्कॉर्बिक एसिड की कमी हो जाती है या विटामिन सी की कमी हो जाती है तो विटामिन सी की कमी की वजह से गाइज मसूड़ों में खून आने लग जाता है और उस बीमारी को बोला जाता है स्कर्वी। तो आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी के साथ में। मसूड़ों में खून आना किससे संबंधित है गाइज? आंसर बनेगा आपका स्कर्वी रोग से संबंधित है। बाकी गाइज अपन बात करें तो यहाँ पे जो क्वाशियरकर रोग है वो आपका प्रोटीन की कमी से होता है। क्वाशियरकर रोग है प्रोटीन की कमी से होता है। स्कर्वी रोग है विटामिन सी की कमी से होता है। रतौंधी रोग है गाइज, रतौंधी रोग होता है आपका विटामिन ए की कमी से होता है, विटामिन ए को रेटिनॉल बोला जाता है। ओके, और रिकेटस बीमारी गाइज है ये आपकी विटामिन डी की कमी की वजह से होता है। विटामिन डी को बोला जाता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग होता है, रिकेटस को हिंदी में सूखा रोग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज, यहाँ पे जब सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल है एच टू एस ओ फोर है, उसकी कुछ बूंदों की उपस्थिति में गर्म करने पर, जब अपन सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल है एच टू एस ओ फोर है उसको गाइज अपन इसकी उपस्थिति में गर्म करने पर जो एथेनॉल है आपका वो एथेनॉइक एसिड के साथ में रिएक्शन करता है तो क्या बनता है? क्वेश्चन को समझिएगा। What is formed when ethanol reacts with ethanoic acid. जब एथेनॉल एथेनॉइक एसिड के साथ में रिएक्शन करेगा किसकी प्रेजेंस में? प्रेजेंस होगी आपकी सल्फ्यूरिक एसिड। जब एथेनॉल एथेनॉइक एसिड के साथ में रिएक्शन करेगा सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस के अंदर तो क्या बनेगा? तो गाइज उस कंडीशन में बनने वाला एस्टर। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा एस्टर। ठीक है, एथेनॉल को क्या बोला जाता है? C two H five O H.
जब एथेनॉल एथेनॉइक एसिड के साथ में रिएक्शन बने करेगा तो एस्टर का निर्माण होगा, option number B. Next question guys यहाँ पे चमगादड़ है, चमगादड़ को बैट्स बोला जाता है, BATS। चमगादड़ अंधेरे में किस प्रकार दिशा का पता लगाते हैं और अपना भोजन खोजते हैं? चमगादड़ किसका यूज करते हैं गाइस डायरेक्शन पता लगाने के लिए? ऑब्वियसली तरंगों का यूज लेंगे, और तरंगे की भी कौन सी होगी गाइस, वो अल्ट्रासोनिक होगी। आंखों का इस्तेमाल नहीं होगा। ऑप्शन कह रहा है अपसर्व्य तरंगे, क्या इंफ्रासोनिक सिग्नल्स का यूज करेगी? ऑप्शन ये देखो, ये तो कह रहा है आंखों का यूज करेगा, ये कह रहा है कि इंफ्रासोनिक की वेव्स का यूज करेंगी। ओके गाइज, ये कह रहा है कि कुछ साउंड निकालेगी, और ये कह रहा है कि अल्ट्रासोनिक का यूज करेगी। तो बैट्स चमगादड़ किसका यूज करेगी? तो चमगादड़ यूज करने वाली गाइज अल्ट्रासोनिक। वे हाई फ्रीक्वेंसी वाली अल्ट्रासोनिक चीख है निकालते हैं जो किसी भी बाधा से टकराकर परावर्तित होती है। तो आंसर बनेगा यहाँ पे अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज किया जाता है बैट्स के द्वारा, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए। बैक्टीरिया का नाम बताना है जो रेफ्रिजरेटर के अंदर भी घातक विषाक्त पदार्थों को उत्पन्न एवं विकसित कर सकते हैं, क्या कहलाते हैं? देखिएगा बहुत ही हाई लेवल का बैक्टीरिया जीवाणु है जो फ्रिज के अंदर भी, फ्रीजर स्पेशली काम करता है, बैक्टीरिया को नष्ट करने का काम करता है। गाइस यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि उस बैक्टीरिया का नाम बताएगा जो बिल्कुल ग्रो कर सकता है। ओके गाइज, और गाइज जहरीला विषाक्त पैदा कर सकता है, जहरीला या जो घातक विषाक्त पदार्थ है उसको भी उत्पन्न कर सकता है यदि कोई भी पदार्थ रेफ्रिजरेटर में रखा हुआ है तब भी। मतलब जो रेफ्रिजरेटर के अंदर भी प्रोग्रेस कर सकें ऐसे बैक्टीरिया का नाम बताना अपने को। तो उस बैक्टीरिया का नाम है गाइज क्लोस्ट्रीडियम बोटुलाइनम। ये रट लीजिएगा अच्छे से, बैक्टीरिया का नाम है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलाइनम, जो रेफ्रिजरेटर के अंदर भी डेवलप कर सकता है, खुद का विकास कर सकता है। और गाइज पदार्थ है जो भी खाद्य पदार्थ है उसके अंदर बिल्कुल ही विषाक्त अपना वो छोड़ सकता है। आंसर बनेगा option number C Clostridium botu. Guys किस तरीके से रिलेट करोगे, जैसे कि अपन ने रेफ्रिजरेटर में बंद किया, बंद को अपन क्लोज बोलते हैं, क्लोज यहाँ पे टर्म आ रही है क्लोज, ठीक है, बाकी क्लोज ऑप्शन में कहीं नहीं आ रहा, तो इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट करके याद कर लीजिएगा, ठीक है। यानी क्लोज के अंदर, क्लोजिंग स्पेस के अंदर भी जो अपना डेवलपमेंट कर सके उसको करेंगे अपन क्लोस्ट्रीडियम बोटुलाइनम, याद हो जाएगा। देखिए ऑप्शन में से गाइज आपको बताना है कि श्रेणी क्रम में जुड़े प्रतिरोध का समतुल्य प्रतिरोध अलग अलग प्रतिरोधों का क्या होगा। गाइज मेरे पास में जैसे कि एक तो आर वन है, एक are to है, एक आर थ्री है। अब गाइज इनको मैं श्रेणी में जोड़ दूं तो गाइज जो आर इक्विवेलेंट बनेगा वो क्या बनेगा मेरा, क्या इन सभी का गुणनफल, इन सभी का सिंपल सा सम बनेगा या गाइस इनके स्क्वायर का सम बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा या डिफरेंस बनेगा। आर इक्विवेलेंट सिंपल सा R one plus R two plus R three बनने वाला है। आर इक्विवेलेंट सीरीज के अंदर कनेक्टेड है, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल बी आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। ठीक है, सीरीज में यदि गाइस अपना रेजिस्टेंस कनेक्टेड है तो ये बनने वाला है। इसी प्रकार से गाइस अपना सी इक्विवेलेंट किस केस में बनेगा, C one plus C two plus C three बनेगा जब अपने जब अपने कैपेसिटेंस पैरेलल में कनेक्टेड है। जब गाइस आपके कैपेसिटेंस पैरेलल में कनेक्टेड है C one C two C three, तब आपका यही फॉर्मूला सी इक्विवेलेंट के लिए लागू होगा। ओके गाइस, रेजिस्टेंस और सी वाला दोनों का एक दूसरे का अपोजिट बनता है, ध्यान रख लीजिएगा। तो यहाँ पे आंसर बनेगा योगफल, सिंपल सा। यदि धातुएं क्षारीय ऑक्साइड बनाती है, जैसे कि जेडन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, सोडियम हो गया, ये सब यदि गाइस किसी भी किसी प्रकार का क्षारीय ऑक्साइड का निर्माण करती है तो कौन सी धातु एक उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? ये क्वेश्चन गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट है और रेलवे एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन अप्रोक्सीमेटली बहुत बार रिपीट होता है। कौन सी धातु है जो उभयधर्मी ऑक्साइड का निर्माण करती है? देखिए ऑप्शन में से बताना है धातु का नाम जो उभयधर्मी ऑक्साइड का निर्माण करती है। उभयधर्मी ऑक्साइड का मतलब है जो एसिड के साथ में भी रिएक्शन करे, जो आपका बेस के साथ में भी रिएक्शन करे। तो गाइस A L two O three आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर बन जाएगा। ठीक है, एक आपको जेड एन ओ नाम आपको ध्यान में रखना है, ये भी आपका उभयधर्मी है, ये दो याद कर लीजिएगा, ए एल टू ओ थ्री और जेड एन ओ दोनों उभयधर्मी ऑक्साइड होते हैं और गाइस जो एसिड और बेस दोनों के साथ में रिएक्शन कर सके। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। कौन सा तत्व प्रोटीन का हिस्सा नहीं है? प्रोटीन की कमी से आपका क्वाशियोरकर रोग हो जाता है। कौन सा तत्व प्रोटीन का हिस्सा नहीं है? तो आंसर बनेगा यहाँ पे आयोडीन। देखिए ऑप्शन में से प्रोटीन का हिस्सा नहीं है, आयोडीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा गाइस। क्वेश्चन देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर ए प्रोटीन का पार्ट नहीं है, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए के साथ में आयोडीन। आयोडीन आपको समुद्र से प्राप्त होता है स्पेशली। ओके, आयोडीन की कमी से गलगंड, ग्वाइटर या घेंगा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, तेल उत्पादन में वृद्धि का क्या कारण है? The increase in oil production is due to, oil में प्रोडक्शन किसकी वजह से होता है? हरित क्रांति या सफ़ेद क्रांति? हरित तो आपकी जैसे कि खेती से संबंधित आ गई, कृषि से संबंधित हो गई। सफ़ेद क्रांति आपकी दुग्ध से हो गई। तो गाइस यहाँ पे ब्राउन आएगा या पीली आएगी? तेल उत्पादन ऑयल से संबंधित कौन सी हो जाएगी गाइस? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में आपका ऑयल प्रोडक्शन से संबंधित आपकी जो रिवोल्यूशन है उसका नाम है yellow. Option number D right answer बनने वाला है, बिल्कुल सही जवाब।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत संचरण यानी इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन के लिए बनने वाले तार के लिए विशेष रूप से उपयोग किए जाने वाले दो पदार्थ कौन से हैं? इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट किया जाता है गाइस, ट्रांसमिशन होता है हमेशा ध्यान में दीजिएगा, ट्रांसमिशन होता है हमेशा हाई वोल्टेज में, हाई वोल्टेज पर ट्रांसमिट किया जाता है। हाई वोल्टेज पे इसलिए किया जाता है क्योंकि वहाँ पे लॉसेज आपके कम होते हैं, हाई वोल्टेज पे लॉसेज कम होता है, और ज़्यादा ही ज़्यादा हाई वोल्टेज होगा तो गाइस अपन डीसी का यूज करने वाले हैं फिर एचवीडीसी। तो गाइस यहाँ पे कौन से दो पदार्थ का यूज लिया जाता है? तो गाइस दो पदार्थ आपके copper and aluminium, option number B copper and aluminium आपका राइट आंसर बनने वाला है। इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन के लिए जो भी अपन वायर यूज लेते हैं वो कौन से दो पदार्थ से मिलकर बनते हैं? तो दो पदार्थ आपके यहाँ पे कॉपर और एल्यूमिनियम का अपन यूज कर सकते हैं। आर्सेनिक सल्फाइड का जो सॉल्यूशन है, आर्सेनिक सल्फाइड का सॉल्यूशन किसका एग्जाम्पल है? क्वेश्चन पूछा गया, आर्सेनिक सल्फाइड सॉल्यूशन किसका एग्जाम्पल है गाइस? तो आंसर बनने वाला है यहाँ पे कोलाइड का, ऑप्शन नंबर ए कोलाइड आपका यहाँ पे राइट आंसर बनने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी समस्या सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए खतरा उत्पन्न करती है? Which of the following issues creates threat to the public health? Public health को किससे खतरा है? पब्लिक हेल्थ को किससे खतरा है? सिंपल सा पॉल्यूशन से है या गाइस और पॉल्यूशन से है और पॉपुलेशन है ये। गाइस पब्लिक हेल्थ को किससे खतरा है? पॉल्यूशन से है या और पॉपुलेशन अधिक जनसंख्या या पानी की कमी या गाइस सभी के सभी, प्रदूषण से भी है, पानी की कमी से भी है, अत्यधिक जनसंख्या से भी है। सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए खतरा कौन उत्पन्न करती है? तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए के साथ में सभी के सभी, पॉल्यूशन और पॉपुलेशन और वाटर स्कार्सिटी। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही जवाब। नासा के अंतरिक्ष यान लेडी ने चंद्रमा के वायुमंडल में कौन सी गैस की उपस्थिति की पुष्टि की? अच्छा आंसर आ गया है यहाँ पे। नासा का जो अंतरिक्ष यान है, ध्यान दीजिएगा लेडी, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, ये जो लेडी है किसका अंतरिक्ष यान है गाइस? तो गाइस यहाँ पे आंसर बनेगा आपका नासा का। नासा अमेरिका की है, जाक्सा जापान की है, इंडिया की इसरो है। तो नासा के अंतरिक्ष यान लेडी ने चंद्रमा के वायुमंडल में, ये भी क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे भी देखिएगा, एजेंसी का नाम पूछा जा सकता है, यान का नाम पूछा जा सकता है, और किसके वायुमंडल में, चंद्रमा के वायुमंडल में कौन सी गैस की उपस्थिति की पुष्टि की। तो कई सारे क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी नियॉन। ठीक है, तो एक ही क्वेश्चन के अंदर कई क्वेश्चन बनते हैं, सभी को आपको ध्यान में रखना है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में घूमते जिनके अंदर क्या होता है?
प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो आपके स्थिर रहते हैं नाभिक के अंदर, इलेक्ट्रॉन बाहर चक्कर लगाते रहते हैं। ओके, तो इन इलेक्ट्रॉनों के अंदर क्या होता है गाइज, इनके अंदर एनर्जी इनकी फिक्स होती है या अनंत होती है, या इनकी एनर्जी वेरी करती रहती है, या कोई भी एनर्जी नहीं रहती। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन की खोज करता है आपके जे जे थॉम्सन है। इलेक्ट्रॉन पर minus one point six into दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम चार्ज होता है। द्रव्यमान की बात करें तो नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस के जी ये होता है गाइस मास इलेक्ट्रॉन का, चार्ज होता है ये माइनस में। तो इलेक्ट्रॉन के अंदर गाइस हमेशा फिक्स्ड एनर्जी होती है। ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। ध्यान रखिएगा गाइस, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी फिक्स रहती है, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी फिक्स रहती है। Option number D. कौन सी भारत के प्रायद्वीपीय क्षेत्र से निकलने वाली सबसे बड़ी नदी है? GK का क्वेश्चन आ गया एक बीच में। GK का क्वेश्चन गाइस मैं अलग से कलेक्ट कर रहा हूँ धीरे धीरे, तो एक अपन पाँच दस वीडियो के अंदर GK का क्वेश्चन मैं करवा दूंगा जितने भी हैं एक साथ ही, क्योंकि GK के कम ही क्वेश्चन आ रहे हैं वैसे भी, एक पेपर के अंदर पाँच चार पाँच चार क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, तो इनका अलग से कलेक्शन बन रहा है धीरे धीरे, एक साथ अपन सॉल्व कर लेंगे। निम्न में से कौन सी भारत के प्रायद्वीपीय क्षेत्र से निकलने वाली सबसे बड़ी नदी है? तो गाइस आंसर बनेगा यहाँ पर गोदावरी। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही जवाब बनेगा, गोदावरी। ठीक है, एग्जाम से पहले GK के कुछ क्वेश्चन हैं उनको अलग से आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा गाइस। गोदावरी। एक पास्कल निम्न में से किसके बराबर होता है? पास्कल की बात करें तो गाइस जो प्रेशर होता है, दाब है, दाब की जो इकाई है वो पास्कल है। और गाइस आपका जो वायुमंडलीय दाब है, वायुमंडलीय दाब यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, वो दिया जाता है आपका बार के अंदर। वायुमंडलीय दाब बार के अंदर मेजर किया जाता है। अपना जो कॉमर्शियल दाब है वो पास्कल में मेजर किया जाता है। P equal to F upon A, ये अपना फॉर्मूला बनता है। फोर्स मेरा न्यूटन में हो गया, एरिया गाइज मेरा मीटर स्क्वायर में बनने वाला है, तो गाइज ये बन जाएगी मेरी प्रेशर की यूनिट न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसको मैं कहूँगा pascal. Option number C, newton per metre square. Clear guys. अब यहाँ से गाइज एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है वो देख लीजिएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रेशर सबसे कम कब लगेगा? प्रेशर तब लगेगा सबसे कम जब आपका एरिया सबसे ज़्यादा हो। जब एरिया आपका ज़्यादा है तो गाइज प्रेशर ऑटोमेटिक कम लगेगा। एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा, आप सरफेस के ऊपर गाइज एक अंगुली पे खड़े हो, आप धरती के ऊपर एक अंगुली पे खड़े हो गाइज, अंगुली पे खड़े हो तो इसका मतलब एरिया आपने कम घेरा है, तो एरिया कम घेरा है तो प्रेशर आपका ज़्यादा हो जाएगा। या आप धरती के ऊपर लेटे हुए हो, लेटे हुए तो गाइज आपने ज़्यादा एरिया कवर किया है, ज़्यादा एरिया कवर किया तो आप उस पर कम प्रेशर लगा रहे हो। तो इस तरीके का गाइज सैद्धांतिक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। तो उसके पीछे का जो कंसेप्ट है वो है P equal to F upon A. Next question, natrium है किसका लैटिन नाम है? लास्ट क्वेश्चन आज का, नेट्रियम किसका लैटिन नाम है गाइज?
ग्यारह एन ए तेईस, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में सोडियम का। नेट्रियम किसका लैटिन नाम है? सोडियम का नाम है। सोडियम आपका पाया जाता है ग्रुप नंबर वन के अंदर पाया जाता है, जिसकी वैलेंसी आपकी वन होती है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर बन जाएगा। Sodium magnesium sodium magnesium potassium इनको चाकू से आसानी से काटा जा सकता है क्योंकि इनके अंदर कमजोर धातु बंद पाया जाता है। ओके गाइज, आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। चार सौ क्वेश्चन तक अपन पहुंच चुके हैं। धीरे धीरे कंप्लीट वीडियोस का कलेक्शन मिल जाएगा आपको। चैनल के अंदर विजिट कीजिएगा प्ले लिस्ट के अंदर, और एग्जाम से पहले पहले टारगेट है दो हज़ार एम सी क्यू तो अपन करेंगे ही करेंगे, बाकी ज़्यादा कितने अपन कर सकें। ओके, और कोशिश रहेगी पूरे क्वेश्चन आपको करवा दिया जाए। साइंस के बिना सिलेक्शन नहीं है रेलवे के अंदर, इसलिए अपन साइंस पे ज़्यादा फोकस दे रहे हैं गाइज। ओके गाइज, चलो धन्यवाद, थैंक यू, बाय।